अपने पती को जूटे बलतकार और लूट के मामले में फसाने के मामले को लेकर पुलीस अदिक्षक कार्याले नीमच में आज एक महीला ने आविदन दिया जीरन धाना अंध्रगत आने वाले गाउं सगर ग्राम की कवीता बाई पती कमल कुमार जॉाती बाच्वडा के द्व यह सभी मिलकर मेरे पती कमल कुमार बाच्वडा की खिलाव राजुनितिक सरक्षन में दबाव डालकर जुरन थाने पर बलतकार और लूट का प्रक्रेंदर्श करने की कोशिश कर रहे हैं महिला कवीता बाई ने बताया कि उसके पती और आकाश बाच्वडा की बीच कोट में मकान का केस चल रहा था जिसका फैसला मेरे पती के पक्ष में हुआ जिसके कारण रंजीश रखते हुए विक्रम ओड और लोकेश की बहने करशना और मोनिका आने व्यक्तियों के साथ मेरे घर आकर दो लाक रुपे की मांग की और पैसे नहीं देने पर लूट और बलतकार की केस में फसाने की दमकी भी दी महिला कविता भाई ने स्पिय से गुहा लगाई है कि ऐसे जूटे आरोपों में फसाने वाली महिलाए करशना और मोनिका सहिद विक्रम आकाश लोकेश पिंटू के खिलाफ उचित कारिवाही की जाए उचित ओर भी ड़ी जाए तुमारा इसाथ गंडी गाली स्थो रहे नहीं को तो हम बोलें निट उसने फोन लगा दिया विक्रम को तो विक्रम ओर और उसके साथी विक्रम ओर उसका लड़का मनिश और कुईटू शंदी और लोकेश और वो दो लड़किया एक का नाम है मो सुबे में आके बोले रुपी नि दो लाउट करते हैं,अने क्यों पर आपक्रम मुण होगा बंस लाओ टाने में आसे बिदे को करदेंगे अगर न Deputy क्इर आपक्रम करते ना पर सब्रद सालोब तर राप से निय Adaptive dina में पism but तो वो लड़की का संबंद विकरमोड से है तो वो वो लड़कियों के आवेद्शंबंद से हैं उन्से जो आकाश बास्रा है हो और उसके भी हमारे केस चल रहे हैं जूटी जूटी रिपोर्ट है वो भी दिलवाना चाहता है बहता है के कमल की श्रक्तिलाब दूं तो एशा क जो टामलाकतार लगा हुऊँ भी शपोर करें